अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Pro Architecture Studio. दोस्तों, आज की इस क्लास में हम सीखेंगे कि टाइटल ब्लॉक क्या होता है, टाइटल ब्लॉक को आर्किटेक्चर ड्राइंग में किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा हम सीखेंगे कि AutoCAD में एक टाइटल ब्लॉक को कैसे क्रिएट किया जाता है और उस टाइटल ब्लॉक के अंदर हम अपनी ड्राइंग को कैसे पुट कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन टाइटल ब्लॉक से रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा उनको आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा। So without any delay let's get started. Alright, welcome back again. तो दोस्तों, टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करने से पहले सबसे पहले आपने क्या करना है कि सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और इस वीडियो को यहाँ पर लाइक ज़रूर कर दीजिए। So first of all let's talk about what is the title block. Title block basically एक ऐसा टेम्पलेट है जो कि एक बॉक्स नुमा ड्राइंग पर मुश्तमिल होता है और ये दो पार्ट्स पर मुश्तमिल होता है, जिसके एक पार्ट में ड्राइंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जैसे कि project name, owner name, location, plot number, block number, project number, sheet scale वगैरह शामिल होते हैं। और इसके अलावा जिस कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया होता है उसकी इंफॉर्मेशन वगैरह इसमें शामिल होती हैं। और ये information some time title block के बॉटम साइड पर मेंशन की होती है, अदरवाइज़ ये राइट साइड पर मेंशन की हुई होती है। इसके अलावा इसका जो सेकंड पार्ट होता है उसके अंदर जिस ड्राइंग को हमने AutoCAD में क्रिएट किया होता है उस ड्राइंग को हम उस पार्ट में पुट करते हैं। So now let's talk about why the need to make a title block. Title block को क्यों बनाने की जरूरत पड़ती है? टाइटल ब्लॉक को इसलिए क्रिएट किया जाता है, इसमें हमें एक तो ड्राइंग से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है, यानी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है, उनका हमें आइडिया हो जाता है। वो इन्फॉर्मेशन जो हमने ड्राइंग के अंदर पुट नहीं कर सकते उन इन्फॉर्मेशन को हम टाइटल ब्लॉक में पुट करते हैं। इसके साथ साथ जिस कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया होता है वो कंपनी अपना लोगो, अपना एड्रेस वगैरह टाइटल ब्लॉक के अंदर मेंशन करती है, ताकि इससे ये आइडिया हो जाता है कि इस कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया है। इसके अलावा जब भी हम किसी ड्राइंग को नॉर्मली विदाउट टाइटल ब्लॉक के हम प्रिंट करेंगे तो वो एक नॉन प्रोफेशनल तरीके से प्रिंट की हुई होगी, यानी उस ड्राइंग को कोई भी कॉपी कर सकता है। तो इससे बचने के लिए टाइटल ब्लॉक को क्रिएट किया जाता है और टाइटल ब्लॉक के अंदर जब हम ड्राइंग को पुट कर देते हैं और जब हम प्रिंट करते हैं तो इससे एक प्रोफेशनल अंदाज से जो ड्राइंग होती है वो हमारे सामने प्रिंट होकर आ जाती है। So now let's talk about how to create a title block in AutoCAD. Title block create करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमने जो ड्राइंग AutoCAD में बनाई है उस ड्राइंग को हम कौन से पेपर पर प्रिंट करना चाहते हैं, लाइक A0, A1, A2, A3 या A4 size के पेपर पर। तो इस हिसाब से हम AutoCAD में टाइटल ब्लॉक क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको चंद एक पेपर साइज़ बताता हूँ, तो उन पेपर साइज़ के अकॉर्डिंग हम AutoCAD में एक टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करेंगे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ये एक टेबल क्रिएट किया है जिसमें तमाम जो AutoCAD की ड्राइंग में पेपर साइज़ यूज़ होते हैं उनके साइज़ मैंने आपके सामने लिखे हैं। जैसे कि A0 इसका साइज़ mm और इंच में लिखा हुआ है। इस तरह A0, A1, A2, A3, A4 इन सब के साइज़ मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो नॉर्मली हमें AutoCAD में A2, A3 या A4 size के पेपर पर प्रिंट करने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं यहाँ पर अपनी ड्राइंग को A3 size के पेपर पर प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मैं A3 size के पेपर के अकॉर्डिंग एक टाइटल ब्लॉक को AutoCAD में क्रिएट करता हूँ और फिर उसके अंदर मैं अपनी ड्राइंग को पुट करूँगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करते हैं। टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करने के लिए जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि सबसे पहले हमें एक टाइटल ब्लॉक के साइज़ का पता होना चाहिए। तो पेपर का साइज़ हम कैसे पता कर सकते हैं, उसके लिए मैं कमांड प्रेस करूंगा कंट्रोल पी। कंट्रोल पी प्रेस करूंगा तो यहाँ पर हमारे पास प्लॉट मॉडल की एक विंडो ओपन हो जाएगी। इस पर सबसे पहले मैं यहाँ पर जाऊँगा प्रिंटर एंड प्लॉटर पर और यहाँ से मैं अपनी ड्राइंग को PDF में फॉर एग्जांपल कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ से DWG to PDF select करूँगा। अदरवाइज़ आपके पास कोई प्रिंटर है तो उस प्रिंटर को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो let's say मैं यहाँ पर PDF select करता हूँ, DWG to PDF, और यहाँ पर मैं आऊँगा पेपर साइज़। तो यहाँ पर बेशुमार पेपर साइज़ हमें नज़र आते हैं। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ पर A3 size के पेपर पर अपनी ड्राइंग को प्रिंट करना चाहता हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग सबसे पहले मैं एक टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करूँगा। जैसा कि अभी हमारे पास ये A3 size का एक पेपर है, तो मैं इस साइज़ के अकॉर्डिंग एक टाइटल ब्लॉक को AutoCAD में क्रिएट करता हूँ। तो इंचेस में इसका साइज़ हमारे पास होगा, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया इसमें, ये देखिए A3 size हमारे पास ये है। तो इसका साइज़ जो होगा हमारे पास हॉरिजॉन्टल हमारे पास होगा 16.5 इंच और वर्टिकल होगा हमारे पास 11.7 इंच। तो चलिए अब हम इसको क्रिएट करते हैं। मैं यहाँ पर कमांड प्रेस करूँगा REC rectangle की कमांड, और यहाँ से रेक्टेंगल सेलेक्ट करूँगा और किसी भी एक पॉइंट पर क्लिक करूँगा और यहाँ से शिफ्ट @ प्रेस करूँगा कीबोर्ड से, और मैं यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेस करूँगा हॉरिजॉन्टल डायमेंशन लाइक 16.5 shift inch, फिर कोमा प्रेस करूँगा कीबोर्ड से और मैं वर्टिकली डायमेंशन यहाँ पर दूंगा 11.7 इंच, एंटर। तो ये देखिए कि A3 size के पेपर के अकॉर्डिंग हमने एक रेक्टेंगल को ड्रा किया है। तो अब हम इसमें मज़ीद जो टाइटल ब्लॉक में इंफॉर्मेशन होती हैं, जो पार्ट्स होते हैं, उसको हम क्रिएट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पर इसको मैं टू पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ। मैं यहाँ पर कमांड प्रेस करूँगा O enter T enter. यहाँ से मैं नॉर्मली इसका थोड़ा सा अंदर की तरफ ऑफसेट ले लेता हूँ इसका। मैं यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाऊंगा, इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा CO enter, यहाँ से नीचे की तरफ, और फिर मैं एक ऑफसेट लेता हूँ O inter T inter, और बाहर वाली रेक्टेंगल का इस लाइन पर एक ऑफसेट ले लेता हूँ। ये जो मिड वाली लाइन है इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, प्रॉपर्टीज़ पर जाऊँगा और यहाँ पर जाने के बाद जो इसकी ग्लोबल विड्थ है वो इसकी फॉर एग्जांपल मैं 0.09 कर देता हूँ, या मैं करता हूँ 0.05 इंटर। तो ये देखिए एक टाइटल ब्लॉक का जो आउटर बॉर्डर है वो मैंने क्रिएट कर लिया है। तो अब इसमें मज़ीद मैं इंफॉर्मेशन को आगे पुट करता हूँ। मैं यहाँ से XL एक लाइन प्रेस करता हूँ यहाँ से, और मैं इस एक पार्ट इसका ड्रा करता हूँ O enter T enter. Title block को क्रिएट करने से पहले मैं यहाँ पर एक और बात आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि हर कंपनी का टाइटल ब्लॉक डिफरेंट होता है। तो यहाँ पर मैं अपनी कंपनी के अकॉर्डिंग एक टाइटल ब्लॉक को क्रिएट करूँगा। तो मैं यहाँ पर ऑफसेट लेता हूँ, नॉर्मली यहाँ से मैं यहाँ तक एक ऑफसेट ले लेता हूँ, ओके। और मैं इस लाइन को डिलीट कर दूंगा और इस लाइन को मैं यहाँ से ट्रिम कर दूंगा, यहाँ से भी और यहाँ से भी। और अब मैं इसके अंदर एक रेक्टेंगल लगाता हूँ, REC enter. यहाँ से एक रेक्टेंगल मैं यहाँ पर एक ड्रा कर लेता हूँ, फिर यहाँ से एक ऐसे रेक्टेंगल ड्रा कर लेता हूँ। ये मैंने क्यों ड्रा किया है ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ आगे जाके, ओके। तो अब मैं यहाँ से एक ऑफसेट लेता हूँ, O inter T inter. यहाँ से इस पॉली लाइन का मैं अंदर की तरफ ऑफसेट लेता हूँ और इसका भी मैं अंदर की तरफ ऑफसेट लेता हूँ, O inter T inter. और इस लाइन को मैं डिलीट कर दूंगा, दोनों रेक्टेंगल्स को मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा। तो ये साइज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा है, मैं इसको मज़ीद स्मॉल कर देता हूँ। मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करके स्ट्रेच कर देता हूँ लाइक यहाँ तक, ओके। तो ये देखिए दो पार्ट्स हमारे पास क्रिएट हो चुके हैं। तो इस पार्ट में हम ड्राइंग से रिलेटेड तमाम इन्फॉर्मेशन पुट करेंगे और यहाँ पर हम अपनी ड्राइंग को पुट करेंगे। तो इन्फॉर्मेशन पुट करने के लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पर कुछ लाइंस वगैरह ड्रा करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पर मैं कुछ लाइंस को ड्रा करता हूँ, उन लाइंस के अंदर फिर हम अपनी ड्राइंग से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उनको पुट करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रा कर लेता हूँ, L inter. मैं यहाँ से इसको कॉपी करता जाऊँगा। तो ये लाइंस मैंने यहाँ पर ड्रा कर लिए हैं। तो इन लाइंस को मैं मज़ीद कुछ पार्ट्स में डिवाइड करना चाहता हूँ, फिर उसके अंदर मैं कुछ इन्फॉर्मेशन को पुट करूँगा। तो यहाँ पर मैं वीडियो की स्पीड थोड़ी सी फास्ट कर देता हूँ ताकि हमारा टाइम जो है वो सेव हो जाए।
ऑलराइट, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ड्राइंग से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन के लिए जो बॉक्सेस हैं वो भी क्रिएट कर लिए हैं और उन बॉक्सेस के अंदर जिन इन्फॉर्मेशन को पुट करना चाहते हैं उनके टेक्स्ट भी मैंने पुट कर लिए हैं। तो आप सेम इसी तरह इसको डिज़ाइन कीजिए। इसी तरह आगे चलते हैं तो अब हम इसमें एक बॉक्स क्रिएट करते हैं जिसके अंदर जिस कंपनी ने इस प्रोजेक्ट को डिज़ाइन किया होता है उसकी इन्फॉर्मेशन इस बॉक्स के अंदर पुट करेंगे। जैसे कि मैं इसी लाइन को कॉपी करता हूँ और यहाँ से मैं एक नॉर्मली ऊपर की तरफ ऑफसेट ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ और इसी टेक्स्ट को मैं यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर लिखता हूँ कंसल्टेंट डिटेल या आर्किटेक्चर डिटेल, लाइक कंसल्टेंट। अगर तो आपकी कोई कंसल्टिंग कंपनी है या आर्किटेक्चर कंपनी है तो मेक श्योर आपका लोगो होना चाहिए, तो आप उस लोगो को डिज़ाइन करके यहाँ पर पुट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपके पास कोई PNG या JPG picture है उसको यहाँ पर पुट कर सकते हैं। तो मेरे पास मेरी कंपनी का एक लोगो है तो इसको मैं अपनी इस ड्राइंग में पुट करना चाहता हूँ। तो मैं कैसे इसको सिंपली यहाँ से ड्रैग करूँगा और AutoCAD में ला के यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा और यहाँ पर स्केल भी यहाँ पर दे दूँगा और एंटर कर दूँगा। तो ये देखिए आ चुकी है। अब इसका मैं स्केल थोड़ा सा रिड्यूस करता हूँ, लाइक इसको मैं थोड़ा सा मूव करता हूँ बाहर की तरफ और इसका स्केल मैं सेट करता हूँ SC inter, इसको सेलेक्ट करूँगा फिर इंटर करूँगा और यहाँ से इसको सेलेक्ट करके इसका स्केल थोड़ा सा कम कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको मैं पुट कर देता हूँ। ओके, मज़ीद इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से छोटा कर लेता हूँ मैं मज़ीद। ओके, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी कंपनी का एक लोगो यहाँ पर पुट कर दिया है जो कि मेरे पास एक PNG या JPG format में था। तो अगर तो आपके पास ये JPG या PNG format में फ़ाइल नहीं है तो आप इसको इस तरह ड्रा भी कर सकते हैं। कैसे? इसके ऊपर सिंपली इस तरह लाइंस वगैरह ड्रा करके टेक्स्ट लिख के जैसे भी आपको मुनासिब लगे आप ड्रा कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये ऑलरेडी एक ड्रा कर लिया है तो मैं चाहूँ तो इसको भी वहाँ पर पुट कर सकता हूँ। यहाँ पर कैसे मैं इसको मूव करता हूँ यहाँ पर और इसको मैं सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसको मैं यहाँ पर प्लेस कर दूँगा। इसका मैं स्केल वगैरह भी यहाँ से थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकता हूँ, लाइक इस तरह करके इसका मैं स्केल इंक्रीज़ कर दूँगा और इसको मैं मूव करके नीचे की तरफ ले आऊँगा। तो इस तरह आप अपनी कंपनी का लोगो डिज़ाइन करके यहाँ पर पुट कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पर कुछ और भी इंफॉर्मेशन होती है जैसा कि ड्राइंग नोट्स। तो उसको कैसे करेंगे, मैं यहाँ से इसको कॉपी करूँगा। लेट से यहाँ पर कुछ ड्राइंग से रिलेटेड जो नोट्स होते हैं उनको मैं यहाँ पर पुट कर सकता हूँ। उसके लिए भी मैं एक बॉक्स यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर इसी टेक्स्ट को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ ड्राइंग नोट्स। ओके, और मैं इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर देता हूँ। ये वाला जो बॉक्स होगा इसमें हम ड्राइंग से रिलेटेड जो इसका साइट प्लान होगा या जो नॉर्थ एरोज होंगे वो हम यहाँ पर पुट करेंगे। तो मैं नॉर्मली यहाँ पर लिख देता हूँ की प्लान। ओके, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने एक प्रोफेशनल लेवल का टाइटल ब्लॉक क्रिएट कर लिया है। तो अगर आप इसमें मज़ीद कुछ चेंजेस वगैरह करना चाहते हैं तो as per your company design आप इसमें चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। लाइक अगर इसमें मैं मज़ीद कुछ चेंजेस वगैरह करना चाहता हूँ तो मैं कैसे करूँगा, मैं लाइक इस ये जो कॉर्नर है इनको मैं मज़ीद थोड़ा सा कर्व में देना चाहता हूँ तो मैं कमांड प्रेस करूँगा F enter R enter. तो यहाँ से इसको मैं नॉर्मली 1.5 इंच इनको फिलेट करता जाऊँगा ऐसे, या मैं मज़ीद थोड़ा सा कम कर दूँगा इस तरह करके, या मज़ीद थोड़ा सा और कम कर देते हैं इसको, F enter R enter 0.2 inch इस तरह करके, और इसको भी ऐसे कर दूंगा मैं यहाँ पर, इसको भी यहाँ से, और इसको भी यहाँ से ऐसे कर दूंगा फिलेट, और ये वाला पॉइंट भी यहाँ पर कर्व में दे दूंगा, सॉरी इसको यहाँ पर ऐसे फिलेट कर दूंगा। ओके, और इस कॉर्नर को भी यहाँ से मैं फिलेट कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें जो चेंजेस वगैरह रिक्वायर्ड थी वो भी मैंने कर ली हैं। तो इस तरह हम किसी भी टाइटल ब्लॉक को AutoCAD में क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इसके अंदर हम अपनी ड्राइंग को कैसे पुट कर सकते हैं। बट ड्राइंग को इसमें पुट करने से पहले इसको हम पहले ब्लॉक में कन्वर्ट करेंगे। कैसे, मैं यहाँ से कमांड प्रेस करूँगा B enter और यहाँ पर लिखूँगा टाइटल ब्लॉक। ओके, और यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा, आपने जो लाइंस हैं उन्हीं को सिर्फ सेलेक्ट करना है, जो टेक्स्ट है उनको सेलेक्ट नहीं करना। और मैं यहाँ से इंटर करूँगा और ओके प्रेस कर दूंगा। तो ये देखिए टाइटल ब्लॉक को एक प्रॉपर ब्लॉक की शक्ल में कन्वर्ट कर लिया है, ताकि अगर हम इसका स्केल वगैरह इंक्रीज़ करते हैं या रिड्यूस करते हैं तो इसकी जो एस्पेक्ट रेशो है वो सेम ही रहे। ओके, तो अब हम इसमें अपनी एक ड्राइंग को पुट करते हैं। तो अब मान लीजिए कि इस प्लान को मैं इस टाइटल ब्लॉक के अंदर पुट करना चाहता हूँ। तो अब ये देखिए कि प्लान का साइज़ तो बहुत बड़ा है बट टाइटल ब्लॉक का साइज़ बहुत छोटा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि टाइटल ब्लॉक के साइज़ को सबसे पहले इंक्रीज़ करेंगे। कैसे, मैं इसको सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करके स्केल की कमांड प्रेस करूँगा SC enter. इसको मैं यहाँ से एक कॉर्नर से सिलेक्ट करता हूँ, फिर मैं R press करूँगा इंटर, फिर इसी कॉर्नर को सिलेक्ट करता हूँ और सेकंड कॉर्नर को सिलेक्ट करके इसका साइज़ इस तरह मैं इंक्रीज़ कर दूंगा थोड़ा सा। ओके, तो अब मैं इस प्लान को यहाँ से कॉपी करता हूँ CO enter, यहाँ पर ले जाकर इसको पुट कर देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर देता हूँ। तो अब आप ये देखिए कि इसके अंदर ये जो प्लान है इसका साइज़ अब छोटा है और स्केल का साइज़ बहुत बड़ा है। तो हम इसको प्रॉपर इसका स्केल का साइज़ छोटा करेंगे। कैसे? मैं यहाँ से स्केल की कमांड प्रेस करूँगा, SC enter, पूरे के पूरे टाइटल ब्लॉक को सिलेक्ट करूँगा, इंटर करूँगा और यहाँ से फॉर एग्जांपल इसके मिड में से सिलेक्ट करके मैं यहाँ से इसको 0.70 स्केल कम कर देता हूँ। मज़ीद इसको मैं स्केल की कमांड प्रेस करके मज़ीद इसका मैं साइज़ 0.70 कम कर देता हूँ और इसको मैं इस तरह थोड़ा सा सेंटर पे ले आऊँगा। आप चाहें तो मज़ीद इसका साइज़ छोटा कर सकते हैं, SC enter, यहाँ से 0.9 कर देते हैं और छोटा, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इस ड्राइंग को अपने इस टाइटल ब्लॉक में पुट कर लिया है। तो अब हम इसमें ड्राइंग से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको हम पुट करेंगे, लाइक प्रोजेक्ट नेम। तो मैं यहाँ से इसी टेक्स्ट को कॉपी करूँगा, यहाँ पर ला के पेस्ट करूँगा और प्रोजेक्ट में नेम मैं यहाँ पर लिखता हूँ, लेट से प्रोजेक्ट नेम। आपने कैसे पता चलना है आपको कि आपका प्रोजेक्ट रेजिडेंशियल है या कमर्शियल है या एक हाउस है, तो उसके हिसाब से आप अपने प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर लिखेंगे। तो मेरे पास ये एक G+1 house है, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा G+1 villa, okay. और इस टेक्स्ट को मैं यहाँ से सेंटर में कर दूँगा और इसी टेक्स्ट को मैं कॉपी करूँगा या सेम इसी को मैं कॉपी करूँगा और इसके मिड पर ला के ऑनर नेम यहाँ पर लिखेंगे, let's say Pro Architecture Studio, okay. जो भी ऑनर का नाम है आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अब लोकेशन आप कोई सी भी इसकी दे सकते हैं। लोकेशन यानी किस जगह पर ये प्रोजेक्ट बिल्ट होगा उसकी आप लोकेशन यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ XYZ, यानी जो कोई भी लोकेशन होगी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। यहाँ पर मैं प्लॉट नंबर लिखूँगा, लाइक आपका जो प्लॉट नंबर है, जो साइट पर आपका जो प्लॉट है उसका नंबर जो है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। लाइक मैं यहाँ पर लिखता हूँ 01, ये प्लॉट का नंबर है फॉर एग्जांपल। और ब्लॉक कौन सा है उसका साइज़ भी हम यहाँ पर लिखेंगे। लेट से ब्लॉक का साइज़ है हमारे पास 20, ओके। और डिज़ाइन किसने किया है, डिज़ाइन भी Pro Architecture Studio ने किया है, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ Pro Architecture Studio. आप शॉर्टकट में भी लिख सकते हैं और डिटेल में भी लिख सकते हैं। सेम इसी तरह इन सब टेक्स्ट को मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पर इसको इस तरह पेस्ट करता जाऊँगा। अब प्रोजेक्ट नंबर क्या होता है, यानी आपकी कंपनी में जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं नंबरिंग वाइज, तो यहाँ पर आप उसका नंबर इंटर कर सकते हैं। लेट से हमारे 20 प्रोजेक्ट हो चुके हैं फॉर एग्जांपल, तो इस प्रोजेक्ट का जो नंबर है वो 21 नंबर है, 21, तो मैं यहाँ पर 21 लिख दूंगा, ओके। और शीट नंबर क्या है, शीट नंबर आपको कैसे पता चलेगी, आपने 1 बाई 1 जैसे ये आपने ग्राउंड फ्लोर को इस टाइटल ब्लॉक में पुट किया है, फिर आप फर्स्ट फ्लोर को यहाँ पर पुट करेंगे, यानी इसी को आप कॉपी करेंगे फॉर एग्जांपल। तो ये हमारा फॉर एग्जांपल फर्स्ट फ्लोर है, ये रूफ प्लान है, ये एलिवेशन है, ये सेक्शन है। इस तरह जितनी भी शीट्स होंगी उनको आपने काउंट कर लेना है। तो काउंट करने के बाद यहाँ पर हमने आर्किटेक्चर शीट्स को इस तरह लिखना है। लेट से हमारे पास 5 शीट्स हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ first of all A mean architecture drawing. Okay, A1-5, यानी ये हमारी पहली ड्राइंग है 5 में से, ठीक है। टोटल हमारी 5 है और ये हमारी पहली ड्राइंग है। तो इस तरह हम शीट का नंबर यहाँ पर लिख सकते हैं। तो शीट स्केल यहाँ पर लिखेंगे। शीट स्केल नॉर्मली जो भी आपका ड्राइंग का स्केल होगा वो यहाँ पर लिखेंगे। ये इंशाल्लाह मैं आपको आने वाली वीडियोज़ में बताऊंगा कि शीट का स्केल वगैरह कैसे सेट करेंगे। तो नॉर्मली यहाँ पर मैं अब लिखता हूँ 1:100, ये मेरी ड्राइंग का शीट का स्केल है। ओके, ड्राइंग टाइटल देना चाहते हैं। ड्राइंग टाइटल आपको कैसे पता चलेगा कि इस टाइटल ब्लॉक के अंदर आपने कौन सी ड्राइंग को पुट किया है। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर एक ग्राउंड फ्लोर प्लान को इस टाइटल ब्लॉक के अंदर पुट किया है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा ground floor plan, ground floor plan. Okay, तो इस तरह हम किसी भी ड्राइंग को एक टाइटल ब्लॉक के अंदर पुट कर सकते हैं और उसकी इन्फॉर्मेशन वगैरह इस तरह पुट कर सकते हैं। आप चाहें तो ये जो ड्राइंग के अंदर जो टेक्स्ट वगैरह लिखे हैं टाइटल ब्लॉक के अंदर, उनका कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। और अब मैं फॉर एग्जांपल इस ड्राइंग को PDF में सेव करना चाहता हूँ, तो मैं कमांड प्रेस करूँगा Ctrl+P और यहाँ से सिलेक्ट करूँगा प्रिंटर या प्लॉटर। आपके पास कोई प्रिंटर है तो प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंटर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से DWG to PDF select करूँगा। पेपर साइज़ हम यहाँ से कोई सा भी रहने देंगे और एल्स हम यहाँ से ISO A3 size जो हमने टाइटल ब्लॉक क्रिएट किया था वो वाला साइज़ मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं सिलेक्ट करूँगा विंडो और फर्स्ट कॉर्नर टाइटल ब्लॉक के सिलेक्ट करूँगा, then second corner, और यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल मैं प्रीव्यू करके देखता हूँ। तो ये देखिए हमारी जो ड्राइंग है वो PDF में तो कन्वर्ट हो चुकी है, बट ये सेंटर में नहीं है अब और ये कलर में आ रही है। तो मैं चाहता हूँ कि इसको ब्लैक एंड वाइट में देखूँ। मैं अगेन कमांड प्रेस करूँगा, एस्केप की कमांड, और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ से सेंटर पर इसको क्लिक करूँगा और यहाँ से फिट टू पेपर करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा प्लॉट स्टाइल टेबल और यहाँ से इसको मैं सिलेक्ट करूँगा मोनोक्रोम, monochrome.cb और यहाँ से इसको मैं येस करता हूँ और अगेन प्रीव्यू करता हूँ। तो ये देखिए हमारी जो ड्राइंग है वो PDF में कन्वर्ट हो चुकी है। तो अब ये देखिए कि जो लाइंस है वो हमारी बहुत ही डल डल सी लाइन है। तो इसको हम सेट कैसे करेंगे? मैं इस टाइटल ब्लॉक को सिलेक्ट करता हूँ, इस पर डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ और इसको एडिट करता हूँ और ये जो जितनी भी लाइंस हैं मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करके ऐसे सब लाइंस को मैं यहाँ से सेलेक्ट करके होम टैब पर जाके यहाँ पे लेयर्स पर जाऊँगा और यहाँ से इसकी मैं लेयर्स, फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई टाइटल ब्लॉक की लेयर बनाई है तो यहाँ से उस टाइटल ब्लॉक की लेयर भी दे सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर 0 लेयर रखता हूँ और यहाँ से इसका मैं कलर कर दूँगा बाई ब्लॉक या बाई लेयर या बाई ब्लॉक कर लें आप, ठीक है। और यहाँ से मैं क्लोज हैच एडिटर पर क्लिक कर देता हूँ, सेव चेंजेस पर क्लिक कर देता हूँ। अब मैं इसको PDF में दोबारा कन्वर्ट करता हूँ, कंट्रोल P, यहाँ से प्रीवियस प्लॉट और यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा ISO A3 size, okay, window, और यहाँ से first point then second point और प्रीव्यू पर क्लिक करूँगा। तो अब ये देखिए कि जो हमारी ड्राइंग है वो PDF में कन्वर्ट हो चुकी है। मज़ीद आप ये जो टेक्स्ट हैं इनका साइज़ भी आप, इनको भी आप थोड़ा सा इनका जो कलर वगैरह वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इन सब टेक्स्ट को मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से बाई ब्लॉक कर दूँगा और इसको भी मैं एडिट करके ये वाला जो टेक्स्ट है इसको भी मैं बाई ब्लॉक कर देता हूँ और क्लोज हैच एडिटर पर क्लिक कर देता हूँ। और अब इसको मैं कंट्रोल P press करूँगा again, first point then second point, preview पर क्लिक करूँगा। तो ये देखिए हमारी जो ड्राइंग है वो PDF में कन्वर्ट हो चुकी है। इसको मज़ीद आप चाहें तो यहाँ से मोनोक्रोम सेलेक्ट करके येस कीजिए और प्रीव्यू कीजिए तो हमारी जो ड्राइंग है वो ब्लैक एंड वाइट में आ जाएगी। तो ये देखिए हमारी जो ड्राइंग है वो A3 size में कन्वर्ट हो चुकी है। तो ये देखिए जो हमारी ड्राइंग है वो PDF में आ चुकी है। तो अब मैं इसको यहाँ से राइट क्लिक करूँगा, प्लॉट पर क्लिक करूँगा और यहाँ से इसको मैं सेव कर देता हूँ हाउस प्लान के नाम से और सेव पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखिए हमारी जो ड्राइंग है वो PDF में कन्वर्ट भी हो चुकी है। तो इस तरह हम AutoCAD में एक प्रोफेशनल लेवल का टाइटल ब्लॉक AutoCAD में क्रिएट कर सकते हैं और उसके अंदर हम अपनी ड्राइंग को पुट कर सकते हैं। तो ये तो था एक बेसिक सा मेथड जिसके ज़रिए हम अपनी ड्राइंग को इस टाइटल ब्लॉक के अंदर पुट कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसी टाइटल ब्लॉक को लेआउट में पुट करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि लेआउट क्या होता है और लेआउट के अंदर हम टाइटल ब्लॉक को कैसे सेट करेंगे और फिर टाइटल ब्लॉक के अंदर हम अपनी ड्राइंग को कैसे सेट करेंगे। इंशाल्लाह आने वाली नेक्स्ट वीडियो में हम इसको बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो देखने के बाद आपको टाइटल ब्लॉक क्रिएट करना आ गया होगा और इसके साथ साथ जो एक ड्राइंग होती है उसको टाइटल ब्लॉक में कैसे पुट करते हैं ये भी आपको आ गया होगा। मज़ीद आपका टाइटल ब्लॉक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो मुझे नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो इंशाल्लाह एज सून एज पॉसिबल मैं आपको उसका रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हुई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।